पीसीएस करंट न्यूज में अभी की खबर है, कारगिल युद्ध का खालूबार युद्ध स्मारक। हाल ही में Ladakh में कारगिल युद्ध के नायकों को श्रद्धांजलि देने के लिए भारतीय सेना ने खालूबार युद्ध स्मारक को पर्यटकों के लिए खोल दिया है। यह उद्घाटन समारोह for ever in operations division के Kargil Vijay Diwas से पहले के समारोह का हिस्सा था। बता दें कि इस साल देश 26 जुलाई को Kargil Vijay Diwas की 25वीं वर्षगांठ मनाएगा। प्रसिद्ध आर्यन घाटी में स्थित यह स्मारक युद्ध के दौरान घाटी को पुनः प्राप्त करने के लिए लड़ने वाले सैनिकों की बहादुरी और बलिदान को याद करता है। सीमा के पास एक शांत घाटी खालूबार कारगिल युद्ध के दौरान एक केंद्र बिंदु बन गई थी, जब दुश्मन सेना ने इस पर कब्जा कर लिया था। इस क्षेत्र को भारतीय सैनिकों के वीरतापूर्ण प्रयासों से पुनः कब्जा किया गया था। इसमें कैप्टन मनोज पांडे भी शामिल थे, जिनके वीरतापूर्ण कार्यों को स्मारक पर अमर कर दिया गया है। चलिए अब जानते हैं कारगिल युद्ध के बारे में। यह युद्ध वर्ष 1999 में भारत और पाकिस्तान के बीच हुआ था, जो 8 मई को शुरू हुआ और 14 जुलाई को समाप्त हो गया। इस युद्ध की शुरुआत पाकिस्तान ने की थी और माना जाता है कि इस घुसपैठ का मुख्य उद्देश्य कश्मीर के मुद्दे को सबसे आगे लाना था। Operation Vijay के तहत भारतीय सेना ने इस संघर्ष के दौरान टाइगर हिल और नियंत्रण रेखा यानी एलओसी के भारतीय हिस्से के अन्य स्थानों से पाकिस्तानी आक्रमणकारियों को सफलतापूर्वक खदेड़ दिया था। इसी उपलक्ष्य में हर साल 26 जुलाई को कारगिल युद्ध में पाकिस्तान पर भारत की ऐतिहासिक जीत की याद में Kargil Vijay Diwas मनाया जाता है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, 26 जुलाई को Kargil Vijay Diwas के रूप में मनाया जाता है। दो, खालूबार युद्ध स्मारक Ladakh में स्थित है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।